नमस्कार दोस्तों, हमारे अपनी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि मध्य प्रदेश के यानी कि MP के कितने ज़िले दोस्तों जो है कोरोना वायरस से संक्रमित हैं, या जो कोरोना नाम नामक जो जिसको हम आसान भाषा में कहें जो बीमारी चल रही है उससे जो है कितने ज़िलों में यानी कि ये बीमारी फैल गई है, यही मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों मेरा इस वीडियो को बनाने का पर्पज़ आपकी जो है स्टडी के लिए भी महत्वपूर्ण है, साथ ही आम आदमी को भी समझ में आए मैं इस प्रकार के जो है शब्द यूज करूंगा इसमें। तो फ्रेंड्स आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ फ्रेंड इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। तो फ्रेंड जो है Mp मे corona के जो है दस बारह के आसपास जो है मामले हो गए हैं और फ्रेंड्स एक मौत भी हो गई है जो महिला उज्जैन की थी और उनकी मौत जो है इंदौर में हुई थी। फ्रेंड्स आइए जानते हैं, और ये जो डेटा है ये छब्बीस मार्च तक का है, लगभग आप मान लीजिए पाँच बजे तक का। क्योंकि फ्रेंड ये इन शहरों खास करके तो दोस्तों जैसे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा है पूरे देश में लॉकडाउन है, तो प्लीज़ आप पालन कीजिए और ये आपके और आपके परिवार, आपके मोहल्ले, आपके गांव सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, पूरे देश के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आइए देखते हैं कि MP के कौन-कौन से ज़िले जो है संक्रमित हैं। दोस्तों MP के छः ज़िले जो है कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। इन छः ज़िलों में दोस्तों जबलपुर, भोपाल, इंदौर, शिवपुरी, ग्वालियर। तो दोस्तों जो छः ज़िले में कोरोना पहुंच गया उन ज़िलों का नाम है जबलपुर, भोपाल, इंदौर, शिवपुरी, उज्जैन, ग्वालियर। दोस्तों मैं आपको ये भी बताऊंगा इस वीडियो में कि सबसे ज़्यादा संक्रमित कौन है। तो फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा जो मामले हैं वो इंदौर में हैं, लगभग दस के आसपास मामले, और फिर दोस्तों जो छः मामले हैं वो जबलपुर में हैं। तो फ्रेंड्स आपको मालूम चल गया होगा MP में छः ज़िले जो है कोरोना से संक्रमित हैं, यानी कि कोरोना जो है वायरस यहाँ पे फैल गया है, यहाँ पे मतलब कोरोना के मरीज पाए गए हैं जबलपुर, भोपाल, इंदौर, उज्जैन, शिवपुरी। तो ठीक है फ्रेंड्स।